ETF that means exchange traded fund. दोस्तों, इंडिया का पहला ETF ईयर 2002 में आया था, जिसका नाम था Nifty BeES, और इसे आपने बहुत जगह देखा या सुना होगा। 2002 से 2016 तक इंडिया में ETF का टोटल मार्केट वैल्यू था मात्र 23,000 करोड़ इन 14 इयर्स। बट 2016 से 2021 के अंत तक इन पाँच सालों में ETF का टोटल मार्केट वैल्यू 23,000 करोड़ से बढ़कर 3.16 लाख करोड़ हो गया था, लगभग 14 टाइम्स इंक्रीज हुआ। और आज 2023 में ETF का टोटल मार्केट वैल्यू लगभग 5 लाख करोड़ का हो चुका है। 2016 से 2023 तक इन लास्ट सेवन इयर्स में लगभग 22 गुना इंक्रीज हुआ है। दोस्तों, ये आंकड़ा बता रहा है कि लास्ट सेवन इयर्स से ETF को लेकर इन्वेस्टर्स के अंदर ज्यादा इंटरेस्ट बढ़ा है, लोग ETF में इन्वेस्ट करना ज्यादा प्रेफर कर रहे हैं। दोस्तों, इंडिया में टोटल 176 ETFs हैं और इनमें से ऐसे बहुत सारे ETFs हैं जो Mutual Fund से भी काफी बेहतर रिटर्न बना करके दे रहे हैं। इन्हीं में से हम top 3 best ETF को डिस्कस करेंगे, जिसमें आप इन्वेस्ट करके लॉन्ग टर्म में करोड़ों का कॉर्पस इकट्ठा कर सकते हैं। इस Video में हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे कि ETFs होते क्या हैं, सेकंड नंबर में ETFs और Index Fund में क्या-क्या डिफरेंसेस हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। थर्ड नंबर में types of ETFs and finally fourth number में डिस्कस करेंगे कि अगर आप ETF में इन्वेस्ट करना चाहें तो इंडिया में टोटल 176 ETFs हैं। इतने सारे ETFs में से वो कौन से बेस्ट ETF हैं जिनमें आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। इसके लिए हम कुछ इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स को डिस्कस करेंगे जिनके बेसिस पे हम top 3 best ETF को पिक करेंगे, जिनमें अगर आप इन्वेस्ट करना चाहें तो इन्वेस्ट करके लॉन्ग टर्म में अपने लिए एक बड़ा कॉर्पस बना सकते हैं। इन सभी पॉइंट्स को हम डीपली डिटेल में डिस्कस करेंगे। अगर आप इस Video को एक बार एंड तक देख लेते हैं तो मेरा आपसे दावा है कि ETF के रिगार्डिंग आपको और कोई दूसरी Video देखने की जरूरत नहीं होगी। सो प्लीज इस Video को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं कि ETF यानी कि एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स होते क्या हैं। इन्हें समझने के लिए सबसे पहले हमें Mutual Fund और Index Fund को समझना होगा। इन वीडियोज में हमने Index Fund और Mutual Fund को काफी डिटेल में डिस्कस किया है। इन वीडियोज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप इन्हें चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों, Mutual Fund में क्या होता है, Mutual Fund कंपनी बेसिकली बहुत सारे इन्वेस्टर्स से पैसा कलेक्ट करती है और उस पैसे को फंड मैनेजर अपने नॉलेज के बेसिस पे, अपने इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी के बेसिस पे अलग-अलग स्टॉक्स में इन्वेस्ट करता है। और जब कोई Mutual Fund कंपनी किसी पर्टिकुलर इंडेक्स को फॉलो करती है और उसमें इन्वेस्ट करती है, जैसे कि Nifty, Nifty next 50, Nifty 100, Sensex, तो उसे इंडेक्स Mutual Fund कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई Index Fund Nifty 50 को फॉलो करता है तो Nifty 50 के अंदर इंडिया की जो टॉप 50 कंपनियां हैं उनके अंदर उनके वेटेज के अनुसार इन्वेस्ट करेगा।
सेम ऐसा ही ETF में भी होता है। ETF जिस एसेट मैनेजमेंट कंपनी का होता है, वो कंपनी भी बहुत सारे इन्वेस्टर्स से पैसा कलेक्ट करती है और जिस पर्टिकुलर इंडेक्स को फॉलो करती है, लेट सपोज अगर कोई ETF सेंसेक्स को फॉलो करता है तो सेंसेक्स के अंदर इंडिया की जो टॉप थर्टी कंपनियां हैं उन कंपनी में उनके वेटेज के अनुसार इन्वेस्ट करेगा। अब दोस्तों यहाँ इंडेक्स को फॉलो करने के मामले में ETF और इंडेक्स Mutual Fund ये काफ़ी हद तक तो एक ही जैसा है, बट फिर भी इनमें कुछ डिफरेंसेस भी हैं। और मेजर डिफरेंस यह है कि ETF that means exchange traded fund, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि ये फंड किसी न किसी एक्सचेंज पे ट्रेड होता है। अब यहाँ इंडिया में दो ही एक्सचेंज है, इनमें से नेशनल स्टॉक एक्सचेंज हो सकता है या फिर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हो सकता है। इनफैक्ट इंडिया का जो पहला ETF है Nifty BeES, जो 2002 में आया था, तब से आज तक नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पे ही ट्रेड होता है। यानी कि ETF भी स्टॉक्स के तरह ही एक्सचेंज पे ट्रेड होता है। और जब कोई भी चीज एक्सचेंज पे ट्रेड होता है तो उसे खरीदने बेचने के लिए हमें एक demate account चाहिए होता है। वहीं अगर हम Index Fund और Mutual Fund की बात करें तो इनमें स्टॉक्स की तरह ट्रेडिंग नहीं होती है, इसीलिए इन्हें खरीदने और बेचने के लिए हमें कोई भी demate account नहीं चाहिए होता है। बट ETF में तो चाहिए। और बाई चांस अगर आपके पास demate account नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंडिया के बेस्ट ब्रोकर का लिंक है, आप वहां से अपना demate account ओपन कर सकते हैं। अब यहाँ एक प्रश्न आता है कि जब हम Index Fund या Mutual Fund में इन्वेस्ट करते हैं तो वहाँ Mutual Fund कंपनी हमें यूनिट्स इशू करती है, बट अगर हम ETF में इन्वेस्ट करें तो यहाँ हमें क्या मिलेगा? देखिए, ETF एक्सचेंज पे ट्रेड होते हैं और हम ETF के करंट मार्केट प्राइस पे इन्वेस्ट करते हैं, और वो ETF जिस भी एसेट मैनेजमेंट कंपनी का होता है वो कंपनी हमारे इन्वेस्टमेंट अमाउंट के अकॉर्डिंग हमें शेयर्स इशू कर देती है, और वो होता है वन यूनिट। जिस तरह हम किसी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं तो वो कंपनी हमें शेयर्स अलॉट करती है, सेम वैसा ही ETF में इन्वेस्ट करने पे भी हमें शेयर्स अलॉट किए जाते हैं। और ये जो शेयर है या जो यूनिट है ये किसी कंपनी के शेयर के तरह ही एक्सचेंज पे ट्रेड होता है। हर समय हर रोज इसका जो प्राइस है वो ऊपर नीचा होता रहता है। और इस तरह हमें ETF में ट्रांसपेरेंसी मिलती है। ETF के शेयर का प्राइस आपके सामने घटता बढ़ता रहता है। स्टॉक्स के तरह ही ETF में भी आप डिलीवरी, इंट्राडे जैसे ट्रेडिंग ऑप्शंस में आप ट्रेड कर सकते हैं। और वहीं Mutual Fund और Index Fund की बात करें तो यहाँ जो एनएवी होता है, नेट एसेट वैल्यू, ये हमें डे के एंड में पता चलता है जब मार्केट क्लोज होता है, क्योंकि ये ETF की तरह एक्सचेंज पे ट्रेड नहीं होते हैं। एक और डिफरेंस है कि जब आप ETF में इन्वेस्ट करते हैं तो आप ETF के करंट मार्केट प्राइस पे इन्वेस्ट करते हैं, जबकि Index Fund और Mutual Fund में डे के एंड में जो एनएवी होता है, नेट एसेट वैल्यू, उस पे आपका सारा अमाउंट इन्वेस्ट किया जाता है। तो ये कुछ मेजर डिफरेंस है ETF और Index Fund के बीच में। अब चलिए एक बार क्विकली टाइप्स ऑफ ETF के ऊपर नजर डालते हैं। दोस्तों इंडिया में बेसिकली तीन टाइप्स के ETFs हैं। First equity ETF, second debt ETF and third number है कमोडिटी ETF। फर्स्ट है इक्विटी ETF। जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि वे ETFs जो इक्विटी में यानी कि स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं। जैसा कि कुछ देर पहले हम लोगों ने डिस्कस किया था Nifty, Nifty next 50, Sensex. In fact India का जो पहला ETF था Nifty बीज, वो एक इक्विटी ETF है। बीज का मतलब होता है फर्स्ट बी का मतलब है यहाँ बेंचमार्क, ई का मतलब है एक्सचेंज ट्रेडेड एंड एस का मतलब है scheme, benchmark exchange traded scheme. और अब Nifty बीज का नाम Nippon India ETF Nifty BeES हो गया है, बिकॉज 2002 में Nifty बीज को Nippon India mutual fund house ने ही लॉन्च किया था। इक्विटी में ही सेक्टोरल ETF भी होते हैं, यानी कि वे ETF जो सेक्टोरल इंडेक्स में इन्वेस्ट करते हैं। अमूमन हर सेक्टर का एक इंडेक्स होता है, जैसे बैंकिंग सेक्टर का बैंक Nifty, वैसे ही आईटी सेक्टर का इंडेक्स होता है, फार्मा का होता है, ऑटोमोबाइल का होता है। सेकेंड नंबर है डेट ETF, यानी कि वे ETF जो बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करते हैं। अब वो गवर्नमेंट बॉन्ड भी हो सकता है, प्राइवेट बॉन्ड भी हो सकता है। अब यहाँ एक प्रश्न आएगा कि हम डायरेक्टली बॉन्ड्स में क्यों ना इन्वेस्ट करें कि ETF बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करें। तो इसका आंसर यह है कि ETF में आपको अच्छी लिक्विडिटी मिलती है, चूंकि ये एक्सचेंज पे ट्रेड होता है तो इसे खरीदना बेचना काफी आसान होता है। कुछ बॉन्ड्स भी हैं जो एक्सचेंज पे ट्रेड होते हैं बट उनमें अच्छी लिक्विडिटी नहीं होती है। थर्ड नंबर है कमोडिटी ETF, यानी कि आप ETF के थ्रू गोल्ड, सिल्वर, ऑयल जैसे कमोडिटीज में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। ETF के इन तीनों टाइप्स को मिलाकर इंडिया में टोटल 176 ETFs हैं। तो अभी तक हम लोगों ने डिस्कस किया कि ETFs क्या होते हैं, ETFs और Index Fund में क्या-क्या डिफरेंसेस हैं, टाइप्स ऑफ ETFs क्या-क्या हैं। अब चलिए जानते हैं कि अगर आपको ETF में इन्वेस्ट करना हो तो एक बेस्ट ETF पिक करने के लिए वो कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स हैं जिन्हें हमें किसी भी ETF में इन्वेस्ट करने से पहले जरूर एनालाइज करना चाहिए। तो हमारा फर्स्ट पैरामीटर है लिक्विडिटी, यानी कि ETF का AUM, एसेट अंडर मैनेजमेंट जितना ज़्यादा होगा उतनी अच्छी लिक्विडिटी मिलेगी और आप आसानी से अपने ETF के शेयर्स को बाई और सेल कर पाएंगे। सेकेंड पैरामीटर है ट्रैकिंग एरर। ट्रैकिंग एरर का मतलब होता है कि अगर कोई इंडेक्स एक साल में 12% का रिटर्न देता है और उसको फॉलो करने वाला ETF 11.9% का रिटर्न देता है, तो इन दोनों के रिटर्न के बीच का जो गैप है, जो डिफरेंस है 0.1%, उसे ही ट्रैकिंग एरर कहते हैं और ये जितना कम होता है उतना बेटर होता है। फॉर एग्जाम्पल, ये Nippon India ETF Nifty BeES के एक साल का रिटर्न है 20.99% और इंडेक्स का रिटर्न है 21.09%। इन दोनों के बीच का जो गैप है, जो डिफरेंस है, वो है 0.1% और इसी डिफरेंस को ट्रैकिंग एरर कहा जाता है और ये जितना कम होता है उतना बेटर होता है, उतना आपको अच्छा रिटर्न मिलता है। थर्ड नंबर पैरामीटर है एक्सपेंस रेशियो। हर एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी फंड को मैनेज करने के लिए एक फी चार्ज करती है जिसे एक्सपेंस रेशियो कहा जाता है, चाहे वो Mutual Fund हो, Index Fund हो या फिर ETF हो। सबसे ज़्यादा एक्सपेंस रेशियो Mutual Fund का होता है, उसके बाद Index Fund का और सबसे कम होता है ETF का। और एक्सपेंस रेशियो जितना कम होता है उतना बेटर होता है, बिकॉज ये लॉन्ग टर्म में आपके रिटर्न को बैडली अफेक्ट करता है जब आपका रिटर्न कंपाउंडिंग होता है, तो ये जितना कम होता है उतना बेटर होता है। फोर्थ नंबर पैरामीटर है पास्ट परफॉर्मेंस। हम जिन ETFs को पिक करेंगे पास्ट में उनका रिटर्न बेहतर होना चाहिए और वो ETF 3 साल, 5 साल या उससे अधिक पुराना होना चाहिए। तो ये है कुछ इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स जिनके बेसिस पे आप भी ETF को शॉर्टलिस्ट कर सकते हैं। और दोस्तों इन्हीं पैरामीटर्स के बेसिस पे मैंने टोटल 176 ETFs में से Top 3 best ETF को शॉर्ट लिस्ट किया है, जिसमें आप लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करके एक बड़ा कॉर्पस बना सकते हैं। तो अब चलिए एक एक करके इन तीनों ETFs को जान लेते हैं। पहला है Nippon India ETF Nifty BeES और ये इंडिया का पहला ETF है जो 2002 में आया था। इस ETF का एयूएम है 12,653 करोड़, एक्सपेंस रेशियो है 0.04%, ट्रैकिंग एरर है 0.02%। इस ETF का वन ईयर का रिटर्न है 23.87%, थ्री ईयर का रिटर्न है 23.62%, फाइव ईयर का रिटर्न है 13.76%, टेन ईयर का रिटर्न है 14.91% और ये ETF अपने लॉन्च डेट से आज तक ऑन एन एवरेज 15.58% का बेहतरीन रिटर्न बना करके दिया है। तो इस ETF का पास्ट परफॉर्मेंस काफी बेटर है, तो अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहें तो इन्वेस्ट कर सकते हैं। सेकेंड ETF है SBI का S and P B S E Sensex ETF। इस ETF का एयूएम है 91,452 करोड़, एक्सपेंस रेशियो है 0.07%, ट्रैकिंग एरर है 0.02%। इस ETF का वन ईयर का रिटर्न है 24.65%, थ्री ईयर का रिटर्न है 23.4%, फाइव ईयर का रिटर्न है 14.22%, टेन ईयर का रिटर्न है 14.25% और ये ETF अपने लॉन्च डेट से ऑन एन एवरेज 14.37% का बेहतरीन रिटर्न बना करके दिया है। ये ETF भी काफी पुराना है और इसका भी पास्ट परफॉर्मेंस काफी बेटर है। थर्ड नंबर है Nippon India ETF Nifty mid cap 150। Mid cap index में इन्वेस्ट करने का फायदा यह है कि जब मार्केट में गिरावट आता है तो स्मॉल कैप इंडेक्स के कंपैरिजन में मिड कैप इंडेक्स का डाउन साइड प्रोटेक्शन काफी बढ़िया होता है और जब मार्केट में रनअप आता है तो लार्ज कैप इंडेक्स के कंपैरिजन में मिड कैप इंडेक्स काफी बेहतर परफॉर्म करता है। तो इसीलिए मिड कैप इंडेक्स का मैंने एक ETF पिक किया है, अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहें तो कर सकते हैं। इस ETF का एयूएम है 803 करोड़, ये थोड़ा कम दिख रहा होगा बट इसका लिक्विडिटी काफी हाई है। एक्सपेंस रेशियो है 0.21%, ट्रैकिंग एरर है 0.09%, सिक्स मंथ का रिटर्न है 13.12%, वन ईयर का रिटर्न है 33.69%, थ्री ईयर का रिटर्न है 33.61% और ये ETF अपने लॉन्च डेट से ऑन एन एवरेज 20.56% का रिटर्न बना करके दिया है। ये ETF तीन साल कुछ महीना पुराना है बट आप इसमें लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये था top 3 best ETF मेरे रिसर्च एंड एनालिसिस के बेसिस पे। अगेन ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आप खुद भी इन ETFs के रिगार्डिंग रिसर्च कर सकते हैं, एनालिसिस कर सकते हैं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से हेल्प ले सकते हैं। अगेन ETF में इन्वेस्ट करने के लिए एक demate account चाहिए होता है और बेस्ट ब्रोकर का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप वहां से अपना demate account ओपन कर सकते हैं। इस Video के रिगार्डिंग आपका क्या ओपिनियन है प्लीज हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। सो होप आपको ये Video पसंद आया होगा। फिर मिलते हैं एक और नेक्स्ट Video में। Till then keep learning and keep earning. Thank you.